Very good morning, good afternoon, good evening, my dear friends. How you guys doing? Uh, और अपडेट uh, आ चुका है regarding visa on arrival stay period extensions के रिगार्डिंग कि जो एक्सटेंशंस हैं वीज़ा ऑन अराइवल पे तीस दिनों के अब नहीं मिलेंगे। uh, कल मैंने एक वीडियो भी डाली थी और आपको अपने कुछ सोर्सेज के थ्रू कंफर्म करके बताया था। अभी आपने कहीं पे भी उस चीज़ को नहीं पढ़ा होगा, किसी न्यूज़ में नहीं थी, कहीं पे भी वो चीज़ नहीं दी हुई थी, लेकिन मैंने आपको कंफर्म कल ही कर दिया था कि ये जो पॉलिसी है, जो वीज़ा अराइवल के एक्सटेंशंस हैं या वीज़ा वेवर प्रोग्राम के एक्सटेंशंस हैं, उन्हें अब ख़त्म कर दिया जाएगा स्टार्टिंग फर्स्ट ऑफ अप्रैल। तो वो एक चीज़ uh, मैं आपको एक न्यूज़ आर्टिकल दिखाने लगा हूँ। इनफैक्ट uh, मेरे इंस्टाग्राम पे भी एक सोशल मीडिया अकाउंट के थ्रू मुझे ये चीज़ पता लग गई है कि फाइनली ये जो पॉलिसीज़ हैं एक्सपायर कर गई हैं और इन्हें रिवोक कर दिया गया है, आगे एक्सटेंड नहीं करने लगी गवर्नमेंट। हाउएवर मुझे बिल्कुल भी जब मैंने कल न्यूज़ निकाली और जब मुझे कल पता लगा तो मुझे यकीन ही नहीं हुआ। फिर भी मैंने वीडियो बना के आप लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए डाली थी जो भी मुझे पता लगा था, क्योंकि what government said, the official statement they gave in the month of January this year, they clearly said that they are considering to provide extensions on visa on arrival for thirty days and visa waiver program to 45 days respectively until the end of this year to boost tourism. However, अगर अब आप देखें इन्होंने कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दी, मतलब कि कल का पूरा दिन निकल गया मार्च इकतीस का, that is very unprofessional कि उन्होंने बिल्कुल भी लोगों को बताना ज़रूरी नहीं समझा। अगर आप के मेरे जैसे लोगों को ये चीज़ नहीं पता लगेगी तो हम लोग, कुछ लोग हम लोग ये सोचेंगे कि जो वीज़ा ऑन अराइवल है वो कंटिन्यू करेगा तीस दिनों के लिए, और कुछ लोग ये सोच के बैठ जाएंगे कि जो वीज़ा ऑन अराइवल है वो तीस दिनों को घटा के पंद्रह दिन का हो गया, इसका मतलब तो सबको कन्फ्यूजन होगी, ठीक है। एंड then अब आप हमें देखिए, हम भी तो कहीं ना कहीं अपनी किसी सोर्सेज से पता करके बताते हैं, and surprisingly their sources are very narrow. There जिन जिन लोगों को उन्होंने बताया है it is not widely spread, media doesn't know even, ठीक है। So that is very strange and unprofessional otherwise मैं कहूँगा इस चीज़ को। लेकिन अब जो भी अपडेट है वो क्लियर हो चुका है यार, तो आपका जो वीज़ा ऑन अराइवल है पंद्रह दिन का रह जाएगा। हमारे कुछ व्यूवर्स हैं जिन्होंने आज thailand ट्रैवल करना था, होपफुली वो भी अपना कोई फीडबैक देंगे, वो भी कुछ शेयर करेंगे कि उनकी पासपोर्ट पे जो स्टैंप लगी है वो पंद्रह दिन की लगी है या तीस दिन की लगी है। लेकिन it is now official through the sources. और जो न्यूज़ आर्टिकल मैं आपको पढ़ाने लगा हूँ, एक सोशल मीडिया अकाउंट पे जो एक मेरे को मैसेज आया है वो मैं आपको दिखाने लगा हूँ। It clearly states that the visa on arrival extension to 30 days has been revoked, as well as visa waiver program पे जो 30 दिन से बढ़ा के 45 दिन का किया गया था उसको भी रिवोक कर दिया गया है। सो it clearly says, uh, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ कि 45 day visa exemption finished, back to 30 days visa on arrival, ठीक है।
ये हो रही है फॉरेनर्स की बात, वेस्टर्नर्स की बात हो रही है। इंडिया के केस में 15 दिन का visa on arrival stay period होता है, जो कि अब 30 दिन का था करा, लेकिन अब वापस से घट के 15 दिन का हो जाएगा। Without either confirmation or change of mind, the 6-month tourist promotion extending the tourist visa waiver from 30 to 45 days and the visa on arrival from 15 to 30 days has finished March 31st from today April 1st. Okay, clear है, स्क्रीन पे आप देख लो। तो गाइज दिस इज इट, ये एक अपडेट था। इसके रिगार्डिंग कुछ और जानकारी मुझे मिलती है, कोई और फीडबैक लोगों से मिलता है तो मैं डेफिनेटली आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा इसी तरीके से। तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दें, ताकि अभी भी काफ़ी लोगों के मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि सवाल आएंगे कि, कि वीज़ा ऑन अराइवल पे स्टे पीरियड कितने का है, 30 दिन का है, 15 दिन का है, क्योंकि कन्फ्यूजन होगी लोगों को, इसलिए इन वीडियोस को करना पड़ जाता है। हालांकि बात कुछ नहीं होती है, बहुत क्लियर है, मैं कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू भी लिख के आपको बता सकता हूँ। ऑल राइट, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। And I see you once again, good bye and take care.